लखनो सूपर जाइंट्स और पंजाब किंग्स के बीच खेले गए मगाबले में पंजाब की टीम को शांदार जीत मिली। पंजाब किंग्स के शारुखान नजर आ रहे हैं। दरेसल आपको बता दें कि इन वीडियो में पंजाब किंग्स और साथी लखनो सूपर जाइंट्स के फिल्डर्स का जबरदस फिटनेस जबरदस फिल्डिंग एफट देखने को मिल रहा है। एक शांदार शौट खेला। शारुखान उस गेंद और बाउंडरी के बीच में आए। उन्होंने एक बार फिर शांदार एफट दिखाया और गेंद को हातों में पकड़ा। जब लगा कि वह बाउंडरी लाइन के पीशे जा रहे हैं तब उन्होंने गेंद को मैदान के अंदर फेका, खुद छलांग लगाई, दुबारा से आई और डाइव लगा कर उस कैच को पकड़ लिया। यह कि आज इतना शांदार था कि निकोलस पुरन पहली गेंद पर आउट हो गए और पविलियन लोड गए, निकोलस पुरन के बात करें तो पिछले मैच में उन्होंने शांदार बलेबाजी की थी और टीम को मैच जिताया था, ऐसे में उनका विकेट अपने आप में जिसका वीडियो वाइरल हो गया है. शोशल मीडिया पर इस एफट की तारीफ हो रही है और साथ ही केल राहूल के बलेबाजी की भी लोग तारीफ कर रहे हैं आपको जानकारी के लिए बता दें कि केल राहूल ने कप्तानी पारी खेली इस मैच में 56 गेंदों में 74 रन बनाए इसी के साथ उन्होंने आईपिल के इतिहास में 4000 रन पूरे कर लिए है और वैसे सबसे तेज 4000 रन पूरे करने वाले खेलाडी बने है साथ इसाथ कप्तान के तोर पर 2000 रन भी केल राहूल ने पूरे कर लिए है जो अपने आप में एक रिकॉर्ड है इसके साथ ही अगर शारुखान की कैच की बात करें तो शारुखान ने जहां कैच पकड़ी तो बलेबाजी से भी टीम के लिए योगदान दिया इस मैच में शारुखान की बलेबाजी की बात करें तो उन्होंने मैच जिताने में टीम के लिए एहम पारी खेली और उन्होंने कुल 10 गेंदों में 23 नवाद बनाए, 2 छक्कियों और 1 चौका लगाया आपकी जो कुछ राय है कमेंट करके ज़रू करता है वीडियो को लाइक, शेर हो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें नवसकर